अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पर वेलकम कहती हूँ। हम जो पोएम डिस्कस करने जा रहे हैं आज के लेक्चर के अंदर वो है एन Ancient Indian Coin, जिसको लिखने वाले हैं Daud Kamal. Daud Kamal Pakistani literature in English के अंदर एक बहुत ही डोमिनेंट, एक प्रोमिनेंट नेम है। ये पाकिस्तानी Literature के बहुत इम्पोर्टेंट पोइट कंसिडर किए जाते हैं, ये एक अकम्पलिश्ड पोइट कंसिडर किए जाते हैं। इनकी जो मोस्टली, मोस्टली जो इनकी पोइट्री है वो बेसिकली जो थीम कन्वे करती है वो है सेंस ऑफ लॉस का, स्पिरिचुअली डिस्प्लेसमेंट का, इसके बाद कल्चरल डिस्प्लेसमेंट का, वॉयलेंस, डेथ, डिके, डिस्ट्रक्शन, ये सब जो है ना इनकी राइटिंग के मेजर थीम है। हमने अब जो पोएम डिस्कस करनी है एन Ancient Indian Coin, ये भी कुछ ऐसे का ही थीम हमारे सामने लेके आएगी। जैसा कि, अ, एक इंपॉर्टेंट थीम है पोइट्री का बिट्रेड सोसाइटी, कि सोसाइटी के अंदर जो बिट्रेड काइंड ऑफ कंडीशन है वो सिर्फ और सिर्फ किंग्स की बेस पे नहीं है, बल्कि जो हिपोक्रिटिकल प्रीस्ट हैं वो भी सोसाइटी के अंदर betrayed kind of situation create करते हैं। ये बिट्रेयल, ये धोखा ना सिर्फ फिजिकल वन होता है बल्कि ये साथ ही साथ स्पिरिचुअल वन भी होता है, यानी कि मॉरल बिट्रेयल जो कि आपकी रूह को ज़ख्मी करके रख देता है। इसके अलावा इसके अंदर यूज़ ऑफ पावर का थीम देखेंगे हम लोग कि जिसके पास पावर है वो कैसे लोअर क्लास के पीपल को एक्सप्लॉइट करता है, ठीक है, यानी कि जिसके पास पावर है वो डोमिनेट करता है किन के ऊपर, लोअर क्लास के ऊपर, और उनको एक्सप्लॉइट करता है। जैसे कि title an Ancient Indian Coin refer करे something which is worthy one, ठीक है, जिसकी एक इम्पोर्टेंस होती है, जो कि वैल्यूएबल थिंग है, यानी कि गोल्ड, ठीक है, गोल्ड भी एक वैल्यूएबल थिंग है, हम देखेंगे राइटर्स में गोल्ड का वर्ड भी यूज़ करेगा। तो वो जो गोल्ड है वो गरीब के तक पहुँचने ही नहीं दिया जा रहा, कौन नहीं पहुँचने दे रहा, एक अमीर इंसान, ठीक है। तो यहाँ पे एक हम लोगों को पर्सपेक्टिव से मार्क्सिज्म का थीम भी देखने को मिलेगा, यानी कि यूज़ ऑफ पावर। और मार्क्सिज्म से रिलेटेड ही, यूज़ ऑफ पावर से रिलेटेड ही थीम है tyranny, tyranny of lords upon poor man. तो इन शॉर्ट जो इम्पोर्टेंट कॉन्टेक्स्ट है, जिस कॉन्टेक्स्ट में ये पोएम लिखी गई है, वो यही कॉन्टेक्स्ट है कि किस तरह से जो लॉर्ड्स हैं वो पुअर मैन को एक्सप्लॉइट करते हैं और कितना वो उनके साथ ब्रूटल ट्रीटमेंट रखते हैं। इवन के हम यहाँ पे देखेंगे इस पोएम के अंदर कि जो लॉर्ड्स हैं, जो किंग्स हैं, वो इंसानों से ज़्यादा बेहतर डॉग्स को कंसीडर करते हैं।
वो इंसानों को जानवरों के बराबर भी कंसीडर नहीं करते और जानवरों को इंसानों से ज़्यादा हायर रैंक देते हैं, ठीक है। और दूसरा एस्पेक्ट देखेंगे हम लोग जो पोइट इस पोएम में कन्वे करने वाला है, that is कि अगर आप अमीर हो, आपके पास बहुत सारा पैसा है, तो पैसा किसी काम का नहीं है। आपको उस पैसे के ऊपर फ़ख्र करने की कोई ज़रूरत नहीं जब तक कि आप उन पैसों से किसी गरीब की मदद ना करो, जब तक कि आपका वो पैसा किसी गरीब के काम ना आ जाए। तो anyhow without wasting any single minute हमारा जो आज का लेक्चर है हम करते हैं शुरू। हम देखने जा रहे हैं कि कैसे हमारे राइटर ने इसके अंदर पुअर मैन और उनकी हार्डशिप्स के बारे में बात की है इन अ सिंपल मैनर। तो ये हमारा फर्स्ट स्टैंजा है। फर्स्ट लाइन देखें, Gazelle embossed on a lopsided moon. यहाँ पे जो गेजल है ना वो बेसिकली कहते हैं ग्रेसफुल डियर को, एक डियर की बात की जा रही है, एक हिरन की बात की जा रही है। और एम्बोस्ड का मतलब होता है कार्व्ड होना या जो सरफेस है उसको किसी चीज़ के साथ डेकोरेट करना। और lopsided moon means uneven moon या फिर क्रूक्ड मून कहते हैं ना, या ऐसा चांद जो कि अनबैलेंस्ड होता है या डिस्टॉर्टेड चांद होता है, उसके बारे में यहाँ पे बात की जा रही है, यानी चांद की गैर हमवार सतह, ठीक है। तो कहते हैं चांद की गैर हमवार सतह के ऊपर एक गैजल, एक डियर नज़र आता है जो कि ग्रेसफुल डियर है, यानी कि हमारे पास यहाँ पे जो इमेज है वो नाइट टाइम का दिखाया गया है। Vasanta had only been rendered insensible. Vasanta कहते हैं स्प्रिंग सीजन को, Hindi का वर्ड यहाँ पे यूज़ किया राइटर ने, और कहते हैं उस स्प्रिंग सीजन के अंदर ज़ोरदार गरजने की आवाज़ें आ रही हैं। रेंडर्ड मतलब प्रोड्यूस कर रही हैं या प्रोवाइड कर रही हैं या सप्लाई कर रही हैं या अनाउंस कर रही हैं, ठीक है, इसका मीनिंग ये होता है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, रेंडर्ड क्या चीज़ यहाँ पे दी जा रही है, साउंड, और वो ऐसा साउंड है जो कि स्टेट ऑफ माइंड को इनसेंसिबल यानी कि अनकॉन्शियस कर रहा है और कानों को बंद कर रहा है, यानी कि ज़ोर ज़ोर से बजने के बाद आवाज़ कानों को बंद कर रही है। यहाँ पे कौन सी इमेजरी यूज़ की जा रही है, मतलब यहाँ पे एक बारिश के बरसने से पहले जो बादल गरजता है ना, वो इमेज को यहाँ पे यूज़ किया गया है। By the outrage in the garden, outrage means anger, ठीक है, गुस्सा। और हम इस लाइन को पहले वाली लाइन के साथ लिंक्ड करें तो ये ऐसा मीनिंग बन रहा है कि जो बाग है, बाग जो है वो वहाँ पे काइंड ऑफ इनजस्टिस हो रहा है, और उस इनजस्टिस की बेस पे जो वसंता यानी कि स्प्रिंग का मौसम था वो रेंडर्ड हो चुका हुआ है, और उसने क्या किया है, वो रेंडर्ड होने के बाद एक मैंने कि दे रहा है, राइट, रेंडर्ड मीन देना, गिव करना, मतलब गिव प्रोड्यूस करना, प्रोडक्टिव होना।
या प्रोवाइड करना। क्या कर रहा है वो प्रोवाइड? इनसेंसिबिलिटी प्रोवाइड कर रहा है। यहाँ पे जो पहली तीन लाइंस हैं उनको गौर से अगर देखा जाए तो हमारे पास एक रात का मंजर दिखाया गया कि उसमें कहा कि चाँद जो है वो टेढ़ा मेढ़ा सा है और उस टेढ़े मेढ़े चाँद पे एक खूबसूरत सा डियर जो है वो हमें नज़र आ रहा है। और फिर अचानक बताया जाता है कि जो बाग है, बाग के अंदर नाइंसाफ़ियाँ हो रही हैं। आउटरेज यानी कि गुस्सा, गुस्सा यहाँ पे इनजस्टिस की सेंस में यूज़ किया जा रहा है। उस इनजस्टिस की बेस पे जो फैसांता स्प्रिंग का सीज़न जो कि ब्लेसिंग्स लेके आता है, रेन लेके आता है, वो शोर ज़ोरदार आवाज़ें प्रोड्यूस कर रहा है और वो ऐसी आवाज़ें प्रोड्यूस कर रहा है जो कि आपको इनसेंसिबल कर रहे हैं, जो कि आपको अनकॉन्शियस कर रहे हैं। फिर कहते हैं असाधु, साधु कहते हैं एक पुअर आदमी को, एक गरीब आदमी को। Watches his toe nails grow, कहता है एक साधु यानी कि एक गरीब आदमी बैठा हुआ और बैठ के क्या देख रहा है, उसके जो टो है उसकी नेल्स बढ़ रहे हैं, अपने पाँव के नाखूनों को बढ़ते हुए देख रहा है। इन हिज हिमालयन केव, और वो कहाँ पे बैठा हुआ है, हिमालयन केव के अंदर बैठा हुआ है। कि एक गरीब आदमी हिमालयन केव के अंदर बैठा हुआ अपने पाँव के नाखूनों को देख रहे हैं कैसे वो बढ़ना शुरू हो गए हैं। यहाँ पे दो जगह देखी हम लोगों ने, एक गार्डन और दूसरा हिमालयन केव। गार्डन जो है वहाँ पे इनजस्टिस हो रहा है, मतलब एक रिच मैन से बिलोंग करता है गार्डन, ठीक है। और वहाँ पे क्या हो रहा है, जो रिच मैन है वो इनजस्टिस क्रिएट कर रहा है थ्रू थ्रू, और उस बेस पे क्या हो रहा है, गार्डन खुद उस इनजस्टिस की बेस पे, यानी कि जो नेचर है, नेचर खुद उस इनजस्टिस की बेस पे एग्रेशन फील कर रही है। ऑन द अदर हैंड जहाँ पे इनजस्टिस हो रहा है गार्डन के अंदर, ऑन द अदर हैंड एक हिमालयन केव, एक गार के अंदर बैठा हुआ गरीब आदमी जो कि अपने पाँव के बढ़ते हुए नाखूनों को देख रहा है। अब अगले स्टेंजा में क्या होता है, Men create their own gods and a learned Brahmin is exempt from all taxations, but a piece of gold does not take one very far. अब यहाँ पे देखें, men create their own gods, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है ये दोनों। <coughs> ठीक है, and a learned Brahmin is exempt, ठीक है, ये दोनों जो है ना लाइंस बहुत इंपॉर्टेंट है। कहता है आदमियों ने अपने ही खुदा बना लिए हुए हैं और एक लर्न ब्राह्मण, अब ब्राह्मण जो ब्राह्मण जो है ना बेसिकली हिंदू में ब्राह्मण वैश्य शूद्र क्षत्रिय मतलब डिफरेंट कास्ट सिस्टम है। उनके लिए जो सबसे अपर क्लास से बिलोंग करते हैं वो ब्राह्मण है। तो कहते हैं ब्राह्मण इज एग्जाम्प्ट, एग्जाम्प्ट मतलब होता है फ्री हो जाना, free from, from what, from all taxation, जितने भी टैक्स का सिस्टम है उनसे। But a piece of gold does not take one very far, लेकिन जो सोने का एक टुकड़ा भी होता है ना वो किसी एक को इतना आगे नहीं लेके जा सकता। यानी कि यहाँ पे हम लोग को देखने के मिल रहा है कि जो Daud Kamal है उसने यहाँ पे एक ब्राह्मण्स की पिक्चर दिखाई जो कि एक हाई क्लास पीपल है सोसाइटी के अंदर, क्योंकि वो हाई क्लास से बिलोंग करते हैं इसलिए they are free to do everything whatever they want to do, ठीक है, वो कुछ भी कर सकते हैं जो वो करना चाहते हैं। वो चाहते हैं तो टैक्स नहीं पे करते इसलिए they are free from the tax. लेकिन ऑन द अदर हैंड जो पुअर क्लास के लोग हैं, जो गरीब तबका के लोग हैं, उनको टैक्स पे करना पड़ता है अपनी लाइवलीहुड के लिए, अपने लिविंगहुड के लिए, ठीक है, अपनी लाइफ गुजारने के लिए। तो यहाँ पे हमारे पास theme of hypocrisy of society नज़र आता है।
इन लाइंस के अंदर बेसिकली Daud Kamal हम लोगों को हिपोक्रेसी ऑफ सोसाइटी दिखाता है और क्रिटिसाइज कर रहा होता है हिपोक्रेट लीडर्स के ऊपर। यहाँ पे ब्राह्मण जो है वो लीडर्स है, बेसिकली अपर क्लास से बिलोंग कर रहे हैं। कहते हैं किस तरह से जो हिपोक्रेट लीडर्स हैं ये लोअर क्लास के लोगों को, ऑर्डिनरी पीपल को और गरीबों को एक्सप्लॉइट करते हैं और उनसे एक एक रुपया निकलवाते हैं। फिर कहते हैं but a piece of gold does not take one very far. कहते हैं लेकिन इतना पैसा होने का आपके पास कोई फ़ायदा नहीं है जब तक कि वो आपका पैसा किसी गरीब आदमी के काम ना आ जाए, जब तक कि आपका पैसा आपको मोरल वैल्यूज़ ना खरीद के दिलवा दे। क्या आपके पास इतना ज़्यादा पैसा है, आपने इतना ज़्यादा सोना इकट्ठा कर रखा है, लेकिन इस पर फख्र मत करो। क्यों? Does not take one very far, ये पैसा हमेशा आपके साथ नहीं रहने वाला। ये पैसा जो है आज है तो कल नहीं है। पैसा कब वैल्यूएबल है? जब ये एक गरीब की मदद करता है। कहते हैं, जब ज़रूरतमंद और गरीब की मदद ना करे और उसके बाद आप इसको अपने पास संभाल संभाल के रखो तो इट हैज़ नो वैल्यू, क्योंकि मनी जो है can not buy moral values, पैसा मॉरल वैल्यूज़ नहीं खरीद सकता। यहाँ पे हमने देखा अगेन मार्क्सिज्म का यहाँ पे थीम आ गया कि अपर क्लास के लोग लोअर को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, अपर क्लास के लोग पैसा संभाल संभाल के रख रहे हैं और नीडी के ऊपर और पुअर के ऊपर वो अपना पैसा यूटिलाइज नहीं कर रहे। तो यहाँ पे पॉइंट यहाँ पे बताना चाह रहा है कि इस दुनिया में आपका पैसा आपके काम नहीं आने वाला। यहाँ पे हमारे पास थीम ऑफ डेथ और हेयर आफ्टर भी आ रहा है। कैसे? वो कहता है does not take one very far, ज़्यादा देर तक नहीं रहने वाला, एट द एंड आपकी डेथ हो जानी तो बस पैसा रहना ही नहीं है, तो इसलिए इस पैसे को अच्छे वे में यूटिलाइज कर लो। तो हमने देखा यहाँ पे हिपोक्रेसी का थीम आ गया, क्रिटिसाइज किया राइटर ने जो हायर क्लास के लोग हैं उनको, जो हायर क्लास के लोग एक्सप्लॉइट करें पुअर को, उनको क्रिटिसाइज किया यहाँ पर राइटर ने। नेक्स्ट आंसर देखिए, out of the seven jade goblet, jade goblets कहते हैं क्रिस्टल के बने हुए वाइन ग्लास। कहते हैं out of the seven jade goblets they dug up, they dug up only one was whole. कहता है जो उन्होंने सेवन जेड गॉबलेट्स यानी कि क्रिस्टल वाइन ग्लास ढूंढे थे, जो उन्होंने खोद कर डिस्कवर किए थे, उनमें से ओनली वन वाज होल, सिर्फ एक ही पूरा था, कंप्लीट था। किन की बात की जा रही है? पुअर क्लास की बात की जा रही है कि सात ग्लास थे, उनमें से सिर्फ और सिर्फ एक पूरा था और वही सबके लिए काफ़ी हुआ उस टाइम पे, यानी कि थोड़ी खुराक। The king's hunting dogs are better fed than most of his subjects. Subjects मतलब जो इसके वर्कर होते हैं। तो जो किंग है, किंग के हंटिंग डॉग्स, शिकारी कुत्ते, उनको ज़्यादा बेहतर खुराक दी जाती है than most of his subjects, इनके जो मुलाजिम हैं उनके मुकाबले में। मतलब यहाँ पे बताया गया है कि जो किंग्स हैं वो भी इंसानों से ज़्यादा प्रेफरेंस किन को दे रहे हैं, डॉग्स को दे रहे हैं। पुअर मैन जो वो इनके लिए एक एनिमल के बराबर भी नहीं है, बल्कि उनसे भी गिरे हुए चीज़ है। और यहाँ पे किंग्स यानी कि बादशाहों का ये तरीका दिखाया गया है कि इतना उनका ब्रूटल ट्रीटमेंट है किन के टूवर्ड्स, लोगों के टूवर्ड्स। वो अपनी आवाम को, अपने लोगों को धोखा देते हैं, उनको अच्छी खुराक मुहैया नहीं करते, उनको अच्छा फूड प्रोवाइड नहीं करते। ऑन द अदर हैंड वो अपने डॉग्स को अच्छा खाना खिलाते हैं और इसलिए वो अपने डॉग्स को बेटर कंसिडर करते हैं देन द ह्यूमन बींग्स। तो यहाँ पे राइटर जो है अपना अग्रेशन दिखा रहा है towards kings, towards rich people, towards lords, ठीक है। और साथ में हाईलाइट कर रहा है कि जो किंग्स हैं, जो लॉर्ड्स हैं, जो अमीर लोग हैं, वो कितना ज़्यादा बुरा ट्रीटमेंट शो करते हैं किन की तरफ, गरीबों की तरफ। सब्जेक्ट्स यहाँ पे ह्यूमन बींग्स के लिए यूज़ किया गया है, इनके सर्वेंट्स के लिए यूज़ किया गया है और आम लोगों के लिए यूज़ किया गया है। नेक्स्ट लाइंस देखिए, look the Indus is choked with stars, ये इंपॉर्टेंट लाइन है। सलमान तारिक कुरैशी राइटर का नेम है जो कि Daud Kamal के फ्रेंड थे, ठीक है। ये दोनों एक दफ़ा अटॉक ब्रिज के ऊपर थे और सलमान तारिक कुरैशी अपने लेटर के अंदर, अपने इंटरव्यू के अंदर बताते हैं कि हम दोनों ना दरिया के किनारे के बिल्कुल साथ-साथ गुजर रहे थे और थोड़ी देर के लिए वहाँ पे हम बैठ गए थे। और उस टाइम पे जो इंडस था, बेसिकली इंडस एक रिवर का नाम है, दरिया इंडस, इसको ग्रेट ट्रांस हिमालयन रिवर भी कहा जाता है ऑफ साउथ एशिया। कहता है उसका पानी पहाड़ों से निकलने लग पड़ा, फिर काबुल का भी एक दरिया था, उसका भी पानी निकलने पड़ा, यानी कि ये पानी जो था ना मिक्स होके चल रहा था। कहते रात का वक्त था, सितारे निकल आए थे आसमान पे, और कहते मैं और मेरा दोस्त Daud Kamal, ये दो हम दोनों बैठे हुए थे और हम दोनों जब देख रहे थे ना आसमान की तरफ, तो क्या था, सितारे निकल रहे थे, सितारे जो थे ना वो इंडस यानी कि दरिया के अंदर, दरिया के पानी के अंदर चमक रहे थे। और जो दरिया था ना का पूरा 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 का पूरा सितारों से भरा हुआ लग रहा था। तो सलमान कहते हैं अपने दोस्त दाऊद को कि look I said to Dawood the river is full of stars. वो कहते हैं जो रिवर है फुल ऑफ स्टार्स है। अक्सर Daud Kamal रिस्पॉन्स करते हैं yes it's almost choked with stars. आगे से जो इनके फ्रेंड सलमान थे वो कहते हैं कि लाइन बड़ी अच्छी है, the river is choked with stars. कहते हैं एक बहुत अच्छी लाइन है। कहते हैं क्या मैं इसको अपनी राइटिंग में यूज़ कर सकता हूँ अगर तुम माइंड ना करो तो। फिर आगे से Daud Kamal ने रिस्पॉन्स किया था I thought of it first he said, ठीक है, यानी कि मैंने पहले ही इसके बारे में सोच लिया हुआ था कि मैं इस लाइन को यूज़ करने वाला हूँ। तो वहाँ से यानी कि इस सीन को देख के वाली लाइन इनके माइंड में आई थी, look the Indus is choked with stars. कहते देखो जो दरियाए इंडस है वो क्या है, वो सितारों से भरा हुआ है। And the glaciers are beginning to melt, और जो ग्लेशियर्स थे, बर्फ़ के पहाड़ थे, वो पिघलना शुरू हो गए हुए हैं। यानी कि एक नेचर की पिक्चर दिखाई जो कि बड़ी अपीलिंग होती है, पीसफुल होती है। कहता I try to calm myself, कहता मैंने खुद को बड़ा काम करने की, रिलैक्स करने की कोशिश की इस मंजर को देखते हुए। But my tongue is smothered, but my tongue is smothered, मतलब सफोकेटेड, बहुत ज़्यादा थकी हुई थी, भरी हुई थी। By its own thickness, by its own bulk.
कि जो भी मेरे ऊपर जो प्रेशर था, जो ये मैंने सारा इन्वायरमेंट देखा था, मतलब एक पीसफुल इन्वायरमेंट है इसके सामने जिसको देख के इसको पीस मिलेगा, ये रिलैक्स फील करेगा राइटर। कहता लेकिन मैंने इस इन्वायरमेंट को देखकर खुद को काम करने की कोशिश की, मगर मेरे ऊपर जो बर्डन था, वो बर्डन कौन सा, जो हम पीछे देख चुके हैं, हिपोक्रेसी सोसाइटी के अंदर चल रही है। लोगों ने किस तरह से अमीरों ने गरीबों को दबा के रखा हुआ, प्रेशराइज करके रखा हुआ, उनको उनके राइट्स नहीं मिल रहे, उनको पैसा नहीं मिल रहा, उनको खाने को खुराक नहीं मिल रही, सारा कुछ अमीर खा रहे, अमीर टैक्स पे नहीं कर रहे। कहते हैं सब कुछ देख के but my tongue is smothered and by its own thickness, मैं खुद जो हूँ उस टाइम पे पीस फील नहीं कर पाया, फील नहीं कर पाया। सॉलिट्यूड, साइलेंस, स्टोन, और क्या था, तन्हाई थी, खामोशी थी और स्टोन, पत्थर थे इर्द गिर्द। मीन्स टू से दैट कि जो सोसाइटी का सिस्टम चल रहा है वो सिस्टम जो है एक काइंड ऑफ बर्डनिंग वन है। वो सिस्टम जो है उसने राइटर को बड़ा ज़्यादा डिप्रेशन प्रोवाइड किया है। तो हमने ये पोएम कंप्लीट कर ली है। पोएम हमने देखा कि राइटर ने पैसिमिस्टिक टोन में लिखी, जो सोसाइटी थी उसकी हिपोक्रेसी को हाईलाइट किया, जो रिच क्लास एक्सप्लॉइट कर रही है पुअर को, उसको राइटर ने एक्सप्लॉइट, एक्सप्लोर, सॉरी, एक्सप्रेस किया इस पोएम के अंदर। और फर्दर मोर लॉर्ड्स और उनके जो हमारे यहाँ पे सर्वेंट्स होते हैं उनका रिलेशनशिप, किंग्स और उसके जो सब्जेक्ट्स यानी कि जो ह्यूमन बीइंग है उनका रिलेशनशिप, और एक बादशाह का जानवरों के साथ यानी कि एक डॉग के साथ क्या ताल्लुक है, वो किस तरह उसको खुराक प्रोवाइड कर रहा है, ऑन द अदर हैंड एक बादशाह जो ह्यूमन बीइंग है उनके साथ क्या सलूक कर रहा है, ये सब कुछ दिखाया। तो पोएम जो थी हाईली मार्क्सिस्ट पोएम थी, इसमें यूज़ ऑफ पावर का बताया गया, पावर का नेगेटिव यूज़ दिखाया गया और एक्सप्लॉयटेशन ऑफ पुअर दिखाई गई। एनी हाउ आई होप ये पोएम आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। तब तक दुआ में खास याद रखिएगा। Thank you so much for watching this video. अल्लाह हाफिज़।